Hello Everybody, आज जो टॉपिक हम कवर करने जा रहे हैं, उसमें हम देखेंगे Expert Witnesses Under the Indian Evidence Act 1872 इसमें हम कवर करेंगे कि एक expert कौन होता है और साथी साथ हम कवर करेंगे Handwriting Experts Opinion को Opinion for Electronic Evidence को Opinion for Foreign Law को Opinion for Fingerprint को Opinion for Science और Art को Opinion of Medical Expert को और Opinion of Ballistic Expert को Generally, जब किसी व्यक्ति को समन किया जाता है Court के समक्ष Testimony देने के लिए As a Witness तो यहाँ पर उससे अपेक्षा की जाती है कि वो सिफ facts को बताए और अपना opinion ना दे ये Court का जॉब होता है कि वो किसी भी case में अपने opinion को form करे और जब किसी व्यक्ति को Testimony देने के लिए बुलाया जाता है तो उस व्यक्ति से यही Expect किया जाता है कि वो facts को बताए लेकिन इस rule का एक exception है जो experts होते हैं उन्हें witnesses consider किया जाता है भले ही उनका case से कोई भी तालुक नहीं होता कोर्ट यहां पर इन experts से यह expect करता है कि वे अपने opinion दे जिससे court की मदद हो सके और court को एक wider perspective provide किया जा सके experts के opinion justice प्रदान करने में सायता करते हैं इसके पीछे जो reason है वो यह है कि यह practically possible नहीं हो सकता है कि judges के पास में adequate knowledge हो medical issues का experts opinion को discuss किया गया है Indian Evidence Act 1872 में अब यहां सवाल यह आता है कि expert कौन होता है court के द्वारा एक correct judgment नहीं पास किया जा सकता है बिना ऐसे व्यक्ति की मदद के जिसके पास में कोई special skill हो या फिर experience हो किसी particular subject का जब court को आवशक्ता होती है opinion की किसी subject में जहां पर special assistance required होता है तब court के द्वारा expert को call किया जाता है जो कि एक specially skilled person होता है जो opinion दिया जाता है एक third person के द्वारा उसे consider किया जाता है as relevant fact अगर जो third person है वो testify कर रहा है as an expert उधारण के लिए हम कह सकते हैं court के सामने एक बड़ी confusion थी कि एक particular letter x व्यक्ति के द्वारा लिखा गया है या नहीं तब यहां पर court के द्वारा handwriting expert को बुलाया जाता है जिसे यह पता किया जा सके कि जो letter है वो x व्यक्ति के द्वारा लिखा गया है या नहीं लिखा गया है तो यहाँ पर जो व्यक्ति handwriting expert है वो case में expert कहलाएगा और यहाँ पर जो expert का opinion है वो इस case में relevant होगा expert को define किया गया है under the section 45 of Indian Evidence Act 1872 court को एक expert की आवशक्ता होती है जब बात आती है foreign law की, science and art की handwriting को identify करने की finger impression को identify करने की या फिर जब बात आती है electronic evidence की जब इन fields में व्यक्ति के पास में expertise होती है तब उस व्यक्ति के opinion को expert opinion consider किया जाता है अगर ऐसी कोई field जो की अभी mention नहीं की गई है उसमें एक opinion की आवशक्ता होती है तब फिर उसे expert opinion नहीं कहा जा सकता है example के लिए cases जैसे disposition या फिर temper of animals color, weight या फिर scale या फिर ऐसे ही कुछ facts किसी व्यक्ति की age को पता लगाना इस बात को चेक करना कि जो man या फिर woman है वो intimate थे या नहीं इस बात को चेक करना कि जो व्यक्ति था वो intoxicated था या नहीं तो जब इन सारी बातों पर opinion दिया जाता है तो उसे expert opinion consider नहीं किया जा सकता है जब किसी expert के द्वारा opinion दिया जाता है तो case के लिए उसे एक relevant fact consider किया जाता है एक expert व्यक्ति के द्वारा अपने time को devote किया जाता है किसी special branch of expertise को सीखने के लिए special skill में include किया जा सकता है superior knowledge को और practical experience को जब court of law के द्वारा किसी भी opinion को admit किया जाता है जो कि किसी expert के द्वारा दिया जाता है तब यहाँ पर court के द्वारा इस बात को ensure किया जाता है कि जो person है वो एक expert है under the law अगर यह बात पाई जाती है कि जो व्यक्ति है वो एक expert नहीं है तब यहाँ पर court के द्वारा उसके opinion को discard कर दिया जाता है इस बात को check करने के लिए कि जो witness है वो एक expert है या नहीं उसे examine और cross examine किया जाता है कोई भी व्यक्ति एक expert, practice, observation या फिर experience की वज़ह से बनता है अगरवाल versus Regency Hospital Limited and others court के द्वारा इस बात को state किया गया कि expert evidence की admissibility के लिए जो सबसे पहली requirement है वो यह है कि expert evidence को necessarily सुना जाना चाहिए यहाँ पर test इस बात का होता है कि जो matter है वो किसी आम आदमी के knowledge और experience से परे है handwriting experts opinion section 47 जब court के पास में यह opinion होता है कि किस व्यक्ति के द्वारा किसी चीज को लिखा गया है या फिर किसी document को sign किया गया है तब court एक handwriting expert का सहारा लेती है हाँ पर handwriting expert के द्वारा opinion दिया जाता है कि particular handwriting किसी व्यक्ति की है या नहीं किसी व्यक्ति की handwriting को approve किया जा सकता है किसी expert के द्वारा या फिर किसी ऐसे व्यक्ति के द्वारा जिसने उस व्यक्ति की handwriting पहले देखी हो या फिर किसी ऐसे व्यक्ति के द्वारा जिसको कोई document मिला था जिसमें उस particular व्यक्ति के द्वारा कुछ लिखा गया था या फिर किसी ऐसे व्यक्ति के द्वारा जो कि regularly receive करता है letters या फिर papers ऐसे particular व्यक्ति से ऐसा कोई व्यक्ति जो कि उस particular व्यक्ति के signature या फिर राइटिंग से पहले से ही वाकिफ है या फिर किसी certifying authority के द्वारा जिसके द्वारा issue किया गया है digital signature certificate जब बात आती है digital signature की इस बात को evidence act के section 47A में mention किया गया है या फिर जिस व्यक्ति ने उसे लिखा है उसी व्यक्ति के द्वारा इस बात को प्रमानित किया जा सकता है कि ये writing उसकी है या नहीं इस बात को mention किया गया है section 60 में अगर कोई अन्य व्यक्ति इस बात को admit कर लेता है कि यहाँ पर उसके द्वारा इस चीज को लिखा गया था किसी particular व्यक्ति की writing में या फिर किसी ऐसे व्यक्ति के द्वारा जिसने पहले भी व्यक्ति की writing को या फिर signature को देखा है या फिर यहाँ पर court खुद भी compare कर सकती है documents को जो की question में है किसी अन्य document के साथ में इस बात को mention किया गया है section 73 में या फिर जो court है वो व्यक्ति को पूछ सकती है कि वो कुछ लिख कर दिखाए जिससे document में जो बात लिखी हुई है उसे compare किया जा सके उसकी current writing से opinion for electronic evidence section 45A जब किसी information court transmit किया जाता है या फिर store किया जाता है computer system में और ऐसी परिस्तिती में court को opinion के आवशक्ता होती है तब यहाँ पर court इस बात को refer करती है एक electronic evidence के examiner को ऐसे case में एक electronic evidence के examiner को expert कहा जाता है इस section के लिए electronic evidence include करता है कोई भी information जिसे transmit या फिर store किया जाता है किसी computer resource में या फिर किसी अन्य electronic या फिर digital form में opinion for foreign law section 38 read with section 45 जब यहाँ पर कोई law prevail करता है किसी अन्य country में के अंतरगत opinion for fingerprint जनरली किसी finger impression के लिए expert के opinion की आविशक्ता होती है हर किसी व्यक्ति का जो fingerprint है वो सेम होता है जन्द से लेकर म्रत्यू तक और साथी साथ ऐसे कोई भी दो individuals नहीं होते जिनके पास में same finger impressions हो footprints को भी study किया जाता है और वो भी importance गेन कर रही है पर court के द्वारा footprints को accept नहीं किया जाता है as an evidence ऐसा एक व्यक्ति जो fingerprint expert होता है उसे बुलाया जाता है दो fingerprints को match करने के लिए और ऐसे एक expert के opinion को case में relevant माना जाता है opinion for science or art जो शब्द है science or art उन्हें broadly construct किया जाता है जो term science है वो limited नहीं होती है higher sciences तक और जो शब्द है art वो limited नहीं होता है fine arts तक यहाँ पर यह जो शब्द है वो handicraft को भी include करता है trade को भी include करता है profession को भी include करता है और skill को भी include करता है science और art signify करते हैं ऐसी activities को जो कि include करते हैं ऐसी fields को जहाँ पर special knowledge या फिर expertise की जरूरत होती है किसी opinion को form करने के लिए किसी व्यक्ति को expert designate करने से पहले इस बात को check करना आवशक होता है कि जो field है या फिर जो matter है वो एक ऐसा field या फिर matter नहीं होना चाहिए जिसमें किसी आम आदमी के द्वारा भी या फिर court के द्वारा भी जिस बात को समझा जा सकता हो वो कोई ऐसा matter या फिर ऐसी field नहीं होनी चाहिए जहां पर special knowledge या फिस skill की आवशकता ही ना हो opinion for medical expert medical expert के opinion को तब इस्तमाल किया जा सकता है जब बात आती है किसी व्यक्ति के physical condition की किसी व्यक्ति के age की किसी व्यक्ति के म्रत्यू के कारण की nature और affect की किसी disease या फिर injury की जो body पर हुई है या फिर जो mind पर हुई है किसी injury को देने के लिए किस तरीके को या फिर किस instrument को इस्तमाल किया गया था समय जब ये जो injury है या फिर जो wound है वो दिया गया था क्या जो injury है या फिर जो wound है वो fatal है nature में किसी disease के causes या फिर symptoms को पता करने के लिए और साथी साथ इस बात को पता करने के लिए कि क्या ये disease, death को cause कर सकती है किसी injury के future consequences को पता करने के लिए बैलिस्टिक experts जिनने firearms expert भी कहा जाता है ये expert होते हैं projectiles और firearms की study में इनकी मदद ली जाती है जब जो case होता है उसमें guns involved होती है एक ballistic expert के द्वारा bullet को trace किया जा सकता है या फिर cartridge को test किया जा सकता है ये bullet या फिर cartridge किस weapon से discharge किया गया है forensic ballistics के द्वारा भी opinion furnish किया जा सकता है उनके द्वारा बताया जाता है कि कितने distance पे से जो bullet है उसे fire किया गया था और साथी साथ इस बात को भी बताया जाता है कि जो वैपन है उसे आखरी बार कब इस्तमाल किया गया था